हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताके तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें शुक्रिया अश्क्राइब लेकॉन नाजरीन मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर जोया काजी और आप देख रहे हैं वजयाल सौलिया तीवी फांडेशन के फ्लैटफॉम से जैसे के नाजरीन आप जानते हैं कि बहुत सारे नोजवान ऐसे हैं जिनको अपना जिनसी प्राप्लम होता है लेकर वो किसी डॉक्टर से कंसर्ट नहीं करते हैं किसी डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं सिरफ शरमिंदगी होती है कि हम डॉक्टर से जाकर क्या कहेंगे अब मुद्धा ये नहीं है कि डॉक्टर से जाकर क्या कहना है मुद्धा ये है कि जाये कौन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मतलब इस चीज़ को एवाइड कर देते हैं लेकिन बाद में उनके साथ ऐसे से प्रॉब्लम्स हो जाते हैं जिनको वो फेस नहीं करते हैं बहुत सारे लोग अपनी ही वज़ा से अपनी शरीके हायात को ब्लेम देते हैं और अपनी कमजोरी को चुपाने के चक्रों में उनको डाइबोस्ट दे देते हैं तो नासी में आपको बताती चलो कि हर बिमारी का इलाज है अल्लापाक ने फरमाया है कि अपने मौालज से कुछ मत चुपाओ ठीक है जो बंदा आपका इलाज कर रहा है उसको ठीक से बताएं कि आपके साथ प्रॉब्लम क्या जलरेंगे हमें बहुत सारी मेल्स आती हैं, मैसेजिस आते हैं, कॉल्स आती हैं जिन मौसली लोग ये जिक्र करते हैं जनाब हमें मरदाना कमजोरी है, हमारा उस्वेखास चोटा है या उस्वेखास बहुत ज्यादा मतलब ये कहने के वीक हो गया है मौश्रत के काबिल नहीं रहा, तो हमें काइंडली कोई ऐसी मेडिसन बताएं जिसकी वज़ज़ से हम लोग ठीक हो सकें या कोई ऐसा टोटका बताएं, नुस्खा बताएं जिससे करने से हम ठीक हो जाएं नाजरी ग्रेलू नुस्खें भी बहुत होते हैं हमारे पास जो के हम वक्तन तो वक्तन आपके साथ शेयर करते रहते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि अल्ला ताला ने तमाम जो परिंदे हैं उनके गोश्ट में जो खाने वाले हैं, उनके गोश्ट में कोई ना कोई फाइदा लाजमी रखा है कोई भी बगायर फाइदे को उन्होंने चीज़ नहीं बनाई है लेकिन जैसा कि हम लोग इन चीज़ों को इग्नौर कर देते हैं कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो के मिटी से सस्ती मिलती हैं लेकिन उनके फवायद सोने से ज्यादा होती है मतलब सोने के रेट से ज्यादा होती है तो हम लोगों को चाहिए कि इन चीजों को मदे नज़र रखा करें क्योंकि हम लोग समझते हैं कि इसका rate कम है तो मेरा नहीं खयाल कि इसका कोई पाइदा भी होगा हाँ यह हम लोग सोचते हैं अच्छा जी यह branded for example हम branded चीजों की तरफ ही आ जाते हैं एक जो कपड़ा हमें thousand का या fifteen hundred का मिल जाता है लेकिन हम brand के चुक्रों में वही कपड़ा कम से कम 10,000 रुपे का लेते हैं तो satisfaction होती है हमारी अच्छा जी brand का तो पहना होगाना कम अजकम इसकी rate भी ज्यादा है इसकी quality भी यह होगी इसका no doubt इसमें थोड़ा बहुत quality का फर्क रखा जाता है उसमें ख्याल रखा जाता है लेकिन इतना difference नहीं होता सेंग इसी तरह कोई भी product आप purchase करते हो तो उसमें कीमत से फाइदा ना है उसका लिए सोचें कि आपको इतने कम कीमत पर मिल रही है तो उसका कोई फाइदा नहीं होगा आम सा परिंडा है हमारा चिड़ा चिड़े को आप जानते हैं कि इसका गोश्ट खाने से आपके अंदर जो मरदाना ताकत पैदा होती है जो आपके मरदाना कमजोरी है वो दूर होती है लेकिं चीडे का गोश्ट अगर आप सर्डियों में कहते हैं in fact गर्मियों में कुछ लोगों को सूट नहीं करता है गर्म होने की वज़ा से गर्मी की वज़ा से और कुछ को बीपी का इशू हो जाता है तो गर्मियों में भी इसका खाने का तरीका बताया जाता है मतलब आपको बताओंगी अभी मैं लेकिन सर्दी में आ गई हैं चुकिए अगर आप इसको डेली भी खाएं तो कोई मजाइका नहीं है चिड़े का गोश्ट इसक्माल करने से आपकी मरदाना कमजोरी दोर हो सकती है आपके टाइनिंव ठीक होसकती है आपके जो उज़ए खास में कमजोरी ये लागरी है या उज़ए खास का साइज चोटा है वो ठीक हो सकता है बशर्थ ये कि आप इसको रूटीन से यूज़ करें Otherwise आप नहीं डेली यूज़ कर सकते तो आप अलसौधिय तिभी फाउंडेशन का चिड़ा शादी कोर्स इस्तमाल कर लें चिड़ा शादी कोर्स में चिड़े के साथ साथ इसके तमाम जो जड़ी बूटिया है वो मिक्स अप करके एक मिक्सचर बनाया गया है जिसकी वज़े से आपकी ये प्रॉटम सॉल्फ हो सकती है गर्मियों में इसको खाने का क्या तरीका है कि गर्मियों में आप इसे बीकली एक या दो बार इस्तमाल कर सकते हैं इसके साथ आप बीकली इस्तमाल करने के साथ साथ आप पुदीने का कहवा पिए या फिर पुदीने का मतलब चट्मी साथ में इस्तमाल करें उससे आपके जिन लोगों का बीपी हाय हो जाता है या जिन लोगों की नकसीर फूटती है उसके लिए इस सबसे फाइदे मन्द है कि अगर उन्हें चिड़े इस्तमाल करने हैं चिड़े का गोश्ट उसके साथ पुदीने की चट्मी लाजमी इस्तमाल करें वो उनके लिए बहुत बेटर है तो नाजरीन अपनी प्रॉब्लम को हमेशा सलूशन की तरफ लेके जाएं ना के इस तरफ लेकर जाएं कि आपकी बीमारियां मजीर बढ़ती जाएं आप अपनी शरीके हायात से चिर्चड़े हो जाएं और अपना तमाम जो अपने बीमारियों का पलंदा है वो अपनी बीवी के सर पर थोड़ दें ऐसा नहीं होता कमजगम ठीक है दोनों में प्रॉब्लम होती है आप दोनों अपना रूपिन से चेक अप करवाया करें जिस मिस्स विचारी फजूल में दवानिया फांक फांक के अपना अंदर का बेड़ागर कर लेती है सेम इसी तरह अगर प्रॉब्लम और और मर्द इलाज करवा रहा है तो तब यही सीन होता है दोनों का इलाज एट टाइम होना चाहिए क्योंके सम्टाइम यह होता है कि अगर म एक्टली रिलेशन बनाने से दुबारा बीवी में मुनतकिल हो जाते हैं इसलिए जो बिस्स को बीमारी इंटर्नली होती है उसका दोनों इकोली इलाज करवाएं ताकि आपका जो है नॉर्मल ट्रीटमेंट हो सके कम पैसे लगें और साथ ही साथ आप दों एक दूसरे के सा हैपिली टाइम स्पेंट कर सकें और आने वाली बीमारियों से बचें उमीद है आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया होगा प्लीज इसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकों का बटन दबाएं तक हमारी वीडियो आप तक टाइमली पहुंचती रहें अपनी दौाओं में याद रखिएगा खाफ याल रखें अपनी सहत का अला हाफिज मजीद इन्फरमेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकों प्रेस करें शुक्रिया